वेंजर के पश्चात आज हम ऑस्ट्रियन संप्रदाय के दूसरे प्रमुख अर्थशास्त्री फ्रेडरिक वाँन वीजर के बारे में अध्ययन करेंगे। वॉन वीजर का जो जन्म है वो अठारह सौ इक्यावन में वियना के एक धनी परिवार में हुआ था और उसका अधिकांश समय वियना में ही व्यतीत हुआ। वीजर जो है वो कार्ल मेंजर का दामाद व उसका प्रमुख शिष्य था। उसकी शिक्षा वियना, बर्लिन व प्राग विश्वविद्यालय में हुई। अठारह में उसने वियना विश्वविद्यालय से बीए की उपाधि प्राप्त कर, कर ली और उसने प्राचीन इतिहासवादी जो निस, रोसर और हिल्डेब्रांड जैसे प्रसिद्ध विद्वानों से शिक्षा पाई थी। इतिहास तथा समाज विज्ञान में रुचि होते हुए भी उसने वाणिज्य अर्थशास्त्र का अध्ययन किया और ऐतिहासिक अनुसंधान में रुचि होते हुए भी इतिहासवादी संप्रदाय संप्रदाय का समर्थन उसने नहीं किया। अठारह सौ चौरासी में वह प्राग विश्वविद्यालय में नियुक्त हो गया तथा अठारह में वह वहाँ राजनीतिक अर्थशास्त्र का प्रोफेसर बन गया। 1903 में मेंजर द्वारा वियना विश्वविद्यालय से अवकाश ले लेने पर वीजर जो है वह विभागाध्यक्ष के पद पर कार्य करने लगा। इस पद पर जो है उसकी नियुक्ति 1922 तक रही। प्रथम विश्व युद्ध 1917 में उसका जो निर्वाचन है वो ऑस्ट्रिया की संसद जो अपर हाउस है उसमें हो गया था और ऑस्ट्रो हंगेरियन राज्य के अंतिम मंत्रिमंडल में उसने वाणिज्य मंत्री का पद बड़ी कुशलता के साथ निभाया था। उसका दृष्टिकोण बहुत ही व्यापक था। वह एक कुशल व दक्ष प्रशासक भी था। उसने तीन प्रमुख ग्रंथ लिखे, जिसमें से पहला है origin and principle law of economic value अठारह सौ चौरासी में, नेचुरल वैल्यू अठारह में और थ्योरी ऑफ सोशल इकोनॉमिक 1914 में। वॉन वीजर का जो प्रमुख कार्य क्षेत्र है वो मेंजर के विचारों व सिद्धांतों को विस्तार देना था। उसने मेंजर द्वारा प्रस्तुत मूल्य सिद्धांत के आधार पर ही अपने विचार दिए हैं। उसने मेंजर के सिद्धांत को वितरण तथा लागत के संबंध में लागू किया और उसके मनोवैज्ञानिक विश्लेषण को और अधिक स्पष्ट किया। इसके अतिरिक्त उसने गोसेन की भी घटती हुई संतुष्टि के नियम को आधार मान करके सीमांत उपयोगिता नियम की प्रारंभिक व्याख्या की थी। तो वीजर ने जो प्रमुख आर्थिक विचार दिए उसमें पहला है उसका मूल्य का सिद्धांत। किसी वस्तु का मूल्य क्यों लिया जाता है, इस प्रश्न का उत्तर वीजर ने देते हुए कहा था कि उपयोगिता ही मूल्य का सृजन करती है। उपयोगिता में परिवर्तन होने के साथ साथ मूल्य में भी परिवर्तन होते रहते हैं। वीजर के अनुसार किसी वस्तु का मूल्य उस वस्तु की आवश्यकता की तीव्रता को संतुष्ट करने की शक्ति पर निर्भर करता है।
वीजर के मूल्य निर्धारण में व्यक्तिपरक तथा मनोवैज्ञानिक तत्वों को शामिल किया है। उसके अनुसार जैसे जैसे व्यक्ति किसी वस्तु का उपभोग करता है वैसे वैसे व्यक्ति का उस वस्तु के प्रति झुकाव कम हो जाता है और एक बिंदु ऐसा आता है जब उपभोक्ता को उस वस्तु से पूर्णतया अनिच्छा हो जाती है। यहाँ पर मेंजर जो है ऋणात्मक उपयोगिता को स्पष्ट करता है। वह यह भी बताता है कि आर्थिक वस्तुओं की पूर्ति सीमित होने के कारण उपभोक्ता को ऐसी स्थिति का अनुभव बहुत कम होता है और आर्थिक वस्तुओं की सीमितता के कारण वस्तु का मूल्य उसकी सीमांत उपयोगिता के बराबर होता है। तो वीजर ने मेंजर की इस बात को स्वीकार किया कि उच्च स्तरीय वस्तुओं का मूल्य निम्न स्तरीय वस्तुओं के मूल्य पर आधारित होता है। तो इस प्रकार से ये विचार मूल्य निर्भरता का सिद्धांत है, थ्योरी ऑफ इम्पुटेशन। तो वीजर मूल्य निर्धारण के श्रम लागत सिद्धांत का आलोचक है। उसके अनुसार उत्पादन के अन्य साधनों के समान श्रम को भी इसके द्वारा उत्पादित वस्तुओं का मूल्य प्राप्त होता है। उसने वस्तु की लागत को सीमांत उपयोगिता के रूप में लिया है। उसके अनुसार सीमांत उपयोगिता ही वस्तु के मूल्य को तय करती है। तो वीजर वो पहला अर्थशास्त्री था जिसने सीमांत उपयोगिता शब्द का प्रयोग किया। वीजर से पूर्व के सिद्धांतों ने भी इसके बारे में चर्चा की थी, लेकिन सीमांत उपयोगिता जिसके लिए उसने शब्द यूज किया था G R E N Z T U T Z E N, Grenznutzen शब्द का प्रयोग करने वाला प्रथम अर्थशास्त्री था। इससे पहले जेवंस ने सीमांत उपयोगिता के लिए अंतिम उपयोगिता यानी फाइनल यूटिलिटी और मेंजर ने सबसे कम महत्वपूर्ण यानी लीस्ट इंपॉर्टेंट यूटिलिटी शब्दों का प्रयोग किया था। तो आधुनिक अर्थशास्त्र को वीजर की एक महत्वपूर्ण then है कि उपयोगिता के संबंध में अन्य विद्वानों की तुलना में वीजर के जो विचार हैं वो विशेष महत्व के हैं, क्योंकि उसने उपयोगिता के विश्लेषण में गणित की अपेक्षा मनोवैज्ञानिक विश्लेषण को ध्यान दिया था। फिर वीजर ने अपनी पुस्तक थ्योरी ऑफ सोशल इकोनॉमिक्स में वितरण के सिद्धांत की विस्तृत व्याख्या की। उसने वितरण के दोषारोपण सूत्र की सहायता ली। उसके अनुसार उत्पादन के साधनों का जो योगदान होता है वही साधन का मूल्य या आय होती है। इस व्याख्या में वीजर ने मेंजर के ऋणात्मक पक्ष को अस्वीकार किया, क्योंकि उत्पादन में किसी साधन को निकाल देने से शेष साधनों की कार्यक्षमता में कमी आती है और कुल उत्पादन घट जाता है। तो इस प्रकार से वास्तविक कमी या वास्तविक हानि उस साधन को निकाल देने से होने वाली हानि से अधिक होती है। वीजर ने उत्पत्ति के साधनों को दो भागों में बांटा। पहले तो उत्पत्ति के वे साधन हैं जो एक से अनेक प्रयोगों में लगाए जा सकते हैं। इन साधनों को उसने उत्पादन के लागत औजार कहा। ऐसे साधनों की उत्पादकता की जानकारी विभिन्न समीकरणों की तुलना करके प्राप्त की जा सकती है। दूसरा, उत्पत्ति के वे साधन हैं जो केवल एक ही प्रयोग में लगाए जा सकते हैं। इन साधनों को वीजर ने उत्पत्ति के विशेष औजार कहा। इन साधनों की उत्पादकता का अनुमान कुल उत्पादन में से श्रम व पूंजी की उत्पादकता को निकाल करके लगाया जा सकता है। तो वीजर ने रिकार्डो के लगान सिद्धांत को भी गलत बताया। उसने कहा कि लगान केवल भूमि से ही प्राप्त नहीं होता है, बल्कि उत्पत्ति के अन्य साधनों को भी लगान मिलता है और वीजर के अनुसार लगान उत्पादकता के अनुसार प्राप्त होता है। लगान के संबंध में वो लिखता है कि जितनी अधिक उपजाऊ भूमि होगी उसकी उतनी ही अधिक मांग होगी, जितना अधिक कुशल मजदूर होगा तथा जितनी अधिक उत्पादक मशीनें होगी, मशीन और मजदूर जितने अधिक कुशल होंगे उनको उतना ही अधिक पारिश्रमिक मिलेगा। ऐसा इसलिए होता है कि वे अपनी कुशलता के अनुसार अधिक उत्पादन करते हैं और यही उनके अधिक मूल्य का कारण है। तो वीजर ने मजदूरी के जीवन निर्वाह सिद्धांत की आलोचना की। वह मजदूरी का निर्धारण उपदा उत्पादकता के आधार पर करना चाहता था। नेक्स्ट फिर जो उसका योगदान है वो मूल्य के सिद्धांत व सामाजिक अर्थव्यवस्था के संबंध में है। उसने मूल्य के सिद्धांत को सामाजिक अर्थव्यवस्था में लागू करने का प्रयास किया। इस बात की पुष्टि उसकी पुस्तक थ्योरी ऑफ सोशल इकोनॉमी से हो सकती है कि प्रथम विश्व युद्ध के समय वह अपनी आँखों से अनेक परिवर्तनों को देख चुका था। वह छोटे-छोटे राज्यों को देखकर दुखी रहता था और उसने इस बात की भविष्यवाणी की थी कि ये छोटे-छोटे देश तानाशाही के शिकार हो जाएँगे। वह ऑस्ट्रियन संप्रदाय के मूल्य सिद्धांत को हर प्रकार की समस्या को हल करने वाला अस्त्र मानता था। वीजर इस सिद्धांत में व्यक्तिगत अर्थव्यवस्था से विश्व अर्थव्यवस्था की ओर बढ़ता है। वीजर ने व्यक्तिगत अर्थव्यवस्था व राज्य अर्थव्यवस्था के बीच में भेद किया है। उसके अनुसार व्यक्तिगत मूल्यांकन राज्य के मूल्यांकन से अलग होता है। राज्य सामान्य कल्याण का कार्य करता है, वह शिक्षा, सुरक्षा आदि बातों का भी प्रबंध करता है और उसे उसी दिशा में सोचना भी होता है, परंतु व्यक्तिगत अर्थव्यवस्था इन सब बातों से निश्चिंत रहती है। वीजर ने व्यक्तिगत अर्थव्यवस्था और विश्व अर्थव्यवस्था के बीच सामाजिक अर्थव्यवस्था की बात कही और बताया कि सामाजिक अर्थव्यवस्था में हजारों ऐसे व्यक्ति होते हैं जो वस्तुओं और सेवाओं का आपस में विनिमय करते हैं। विनिमय की समस्याओं को ज्ञात करने के लिए यह आवश्यक है कि अर्थशास्त्र को समाजशास्त्री सिद्धांत की सहायता लेनी चाहिए। वीजर ने सामाजिक दृष्टि से वस्तुओं को तीन भागों में बांटा। पहली वे वस्तुएँ हैं जिनका निर्धन वर्ग के लोगों द्वारा उपभोग किया जाता है और इन वस्तुओं का मूल्य व्यक्तियों के सीमांत मूल्यांकन द्वारा निर्धारित होता है। दूसरी वे वस्तुएँ हैं जिनका उपभोग धनी वर्ग द्वारा किया जाता है। ये वस्तुएँ विलासिता की होती है और इनके मूल्य का निर्धारण सीमांत उपयोगिता के द्वारा होता है। तीसरी वे वस्तुएँ हैं जिनका उपभोग अंशतः निर्धन व्यक्तियों और अधिकतर मध्यम वर्ग के लोगों द्वारा किया जाता है। उनके मूल्य का निर्धारण मध्यम वर्गों के मूल्यांकन द्वारा निर्धारित होता है। तो इस वर्गीकरण के द्वारा वीजर ये बताना चाहता है कि आधुनिक समाज में सदैव मांग का स्तरीकरण होता है जो कीमतों पर महत्वपूर्ण प्रभाव डालती है। अब हम नेक्स्ट लेते हैं कि वीजर का योगदान क्या रहा। आर्थिक विचारों के इतिहास में यूजर का बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान है। उसके इस योगदान का पता हम उसकी पुस्तक the theory of social economics से कर सकते हैं। ये उसकी सर्वाधिक चर्चित पुस्तक थी। ऑस्ट्रियन संप्रदाय के साहित्य में उसकी पुस्तक को वही स्थान प्राप्त हुआ जो मिल की पुस्तक प्रिंसिपल ऑफ़ पॉलिटिकल इकोनॉमी को संस्थापित आर्थिक साहित्य में प्राप्त हुआ था। एक दृष्टि से वीजर की यह पुस्तक मिल की पुस्तक से भी कहीं अधिक श्रेष्ठ है, क्योंकि मिल ने अपनी पुस्तक में प्रतिष्ठित संप्रदाय के आर्थिक सिद्धांतों की केवल पुनर्व्याख्या की है, जबकि वीजर की पुस्तक में उसका मौलिक योगदान है। उसने इस पुस्तक को चार खंडों में बांटा। प्रथम खंड में आर्थिक सिद्धांतों की सरल व्याख्या की गई है। इस व्याख्या में उसने व्यक्ति को केंद्र बिंदु माना है। सरल अर्थव्यवस्था के अंतर्गत वीजर ने मानव आवश्यकताओं यानी वर्तमान एवं भविष्य के पूर्ति की व्याख्या की है। यहाँ वीजर ने यह समझाने का प्रयास किया है कि व्यक्ति की आर्थिक क्रियाओं का उद्देश्य अधिकतम संतुष्टि प्राप्त करना होता है। उसने व्यक्ति के बारे में स्पष्ट किया कि वह विवेकशील प्राणी है, उसकी क्रियाओं पर आंतरिक व बाहरी समस्याओं का प्रभाव नहीं पड़ता है। व्यक्ति का व्यवहार सार्वभौमिक होता है। प्रथम खंड में जब वीजर सरल अर्थव्यवस्था की व्याख्या करता है, तब उसकी इस व्याख्या में मूल्य के नियम तथा एकाधिकार की समस्या नहीं होती है। दूसरे खंड में जो है, वह जितना पहला खंड उसका सरल है तो दूसरा खंड उतना ही जटिल है। और इस दूसरे खंड में उसने बताया है कि प्रत्येक व्यक्ति आत्महित से प्रेरित होकर के कार्य करता है। इस क्रिया में एक नहीं अनेक सामाजिक वर्ग कार्य करते हैं। यहाँ वस्तुओं का मूल्य प्रतियोगिता तथा एकाधिकारी बाजारों में तय होता है। मुद्रा एवं साख जैसी पूंजीवादी विनिमय संस्थाएँ होती है। इस व्यवस्था में राज्य का हस्तक्षेप नहीं होता है। तो संक्षेप में इस द्वितीय खंड में वीजर ने पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में आर्थिक संस्थाओं की प्रकृति तथा उसके संबंधों का अध्ययन किया है। फिर इस पुस्तक के तीसरे खंड में वीजर ने राज्य के हस्तक्षेप तथा उसकी आर्थिक व्यवस्था की चर्चा की है। पुस्तक का ये जो खंड है ये सबसे छोटा है और इस खंड में उसने बताया है कि राज्य सामाजिक कल्याण के कार्यों को करता है। राज्य अपने उद्देश्य की पूर्ति के लिए एक और सार्वजनिक व्यय करता है तो दूसरी ओर व्यय की पूर्ति के लिए लोगों पर करारोपण भी करता है। तो राज्य का उद्देश्य भी व्यक्तिगत उद्देश्य के समान अधिकतम लाभ प्राप्त करना है। इस व्यवस्था में केवल इतना अंतर है कि जहाँ व्यक्ति स्वयं के लिए अधिकतम लाभ प्राप्त करना चाहता है, वहीं राज्य सामाजिक लाभ को अधिकतम करना चाहता है। यहाँ वीजर इस बात को स्पष्ट करना चाहता है कि राज्य द्वारा नियमित तथा संचालित अर्थव्यवस्था में भी उपयोगिता सिद्धांत उसी रूप में लागू होता है जैसे सरल अर्थव्यवस्था में लागू होता है। अधिकतम उपयोगिता के सिद्धांत के आधार पर राज्य यह निर्णय करता है कि उसे सामाजिक हितों में कौन-कौन से कार्य करने हैं तथा इन कार्यों की पूर्ति के लिए उसे किन साधनों से आय प्राप्त करनी है। फिर वो इस पुस्तक के चौथे खंड में अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की व्याख्या करता है। इसमें वो वस्तुओं के अंतर्राष्ट्रीय मूल्यों, उसके स्वर्ण प्रवाह, आयात निर्यात, करों तथा भुगतान शेषों आदि की चर्चा करता है। तो वीजर आयात करों के द्वारा घरेलू उद्योगों को संरक्षण देने के पक्ष में था और उसने इस खंड में इस बात की चर्चा भी की है। तो इस प्रकार से आज हमने वीजर के आर्थिक सिद्धांतों को देखा है कि उसने मूल्य का सिद्धांत, सीमांत उपयोगिता का सिद्धांत, वितरण का सिद्धांत, मूल्य सिद्धांत आदि दिए हैं और उसकी पुस्तक the theory of social economy अर्थशास्त्र के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण जो है काव्य है, या हम कह सकते हैं बहुत महत्वपूर्ण पुस्तक है, जो जे एस मिल के प्रिंसिपल ऑफ पॉलिटिकल इकोनॉमी के बाद में सबसे अच्छी पुस्तकों के रूप में मानी जाती है।